अखिलेश के लिए दीदी का प्रचार करना आपढ़ना यादव को क्यों रास नहीं आ रहा अखिलेश यादव के लिए प्रचार करने आई ममता बनर्जी पर क्यों बरसिय परणा यूपी विदानसबह चुनाव के लिए पहले चरण का मतदान संपन हो चुका है ऐसे में बाकी चर्णों को लेकर सियासी बयान बाजी अपनी चरम पर है वैसे तो इस बार के चुनाव में स्पी और बीजेपी में मुख के मुकाबला माना जा रहा है लेकिन इस चुनावी लड़ाई में अखिलेश यादव को टीम सी प्रमोक और पशिम बंगाल की सीम ममता बनर जी का पूरा साथ मिल रहा है अलकी ममता बनर जी को ऐसा करना अपढ़ना यादव को रास नहीं आया दरसल समाजवादी पार्टी के सनक्षक मुलायम सिंग यादव की बहु अपढ़ना यादव बीजेपी के समर्थन में कानपूरते हाथ में चुनाव करने पहुंची थी इस दोरान उन्होंने तमाम वेरोधी दलोग पर जमकर निशाना साधा इतना ही नहीं अपढ़ना यादव ने यूपी चुनाव में अखिलेश आदव के लिए वोट मांगने आए बंगाल किसी हैं ममता बनरजी पर पलटवार किया अपढ़ना ने कहा कि बंगाल में खदेड़ा होबे तो इस बार यूपी में झेला होबे अपढ़ना यहीं नहीं रुकियों ने कहा कि ममता बनरजी यहाँ पर आई हुई है एक मुख्यमंत्री अपना परदेश चोड़ कर यूपी में क्या कर रही है अपढ़ना ने ममता दिदी को दो टूक संदेश देते हुए कहा हमें किसी भी तरीके की बंगाली बैसाकी की जरुवत नहीं जिस तरह से ममता बनरजी ने उतर परदेश को गुंडा कहा है आप पूछिए उनसे कि वो किस अधिकार से यहाँ पर आई है यूपी में सबका स्वागत है और हम ममता बनरजी को आप कहकर स्वागत कर रही है लेकिन आप ये बताएं कि क्या तिलक लगाना गुना है क्या यूपी के लोग गुंडे हैं ये यूपी को बदनाम करने की कोशिश है दौरान अपढ़ना से जब एसपी ब्रिमुक का खिलेश यादव की तीन सो पार के बयान पर सवाल पूछा गया तो नोंने कहा कि वो उन कल में लकल लेने जाना हो फिर शेहरों कस्वों में कामगाज के लिए जाना हो हर तरफ महिलाएं खुद को सुरक्षित मान रही है अपढ़ना ने कहा कि उत्तर प्रदेश में भारत का उत्तम प्रदेश बनेगा जिससे मुक्यमंत्री योगिया रितनात होंगे और दस जैसे यह राम का नारा लगा कर मुख तो जबाब देंगे इंडिया नियुस वारल के रिपोर्ट